हेलो रिवान, वेलकम टू फॉर्मरोक्स यूटूब चैनल, फॉर्मरोक्स के यूटूब विज्यो किसनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वोड़ी लेक्चेर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे पांच सबसे अच्छी डायरिया की दवा के बारे में डायरिया मतलब कि ऐसी कंडिशन की जिसके अंदर आपको बार-बार मल त्याक करना पड़ता है लूज मोसन की जो हम कंडिशन कहते है या फिर उसको दस्त या फिर पैचिस भी का हो जाते है तो उसके इलाज में जो पांच सबसे अच्छी दवाईया है उसके बारे में हम आज के लेक्चर में डिसकस करेंगे और जानेंगे कि जो प्रॉब्लम्स होते हैं डायरिया के अंदर जैसे कि आपको अब्डॉमिनल पेंज होता है साथ उसाथ लार्ज इंटेस्टेन और स्मॉल इंटेस्टेन के अंदर अबनॉर्मल इडिस होती है मतलब कि वहाँ पे चाहे सूजन हो जाती है या फिर किसे बैक्टियर के कारेंट इन्फेक्शन होता है और उसके करण जो कंडिशन प्रोडिस होती है उसको हम दस्त कहते हैं कि आपको बार बार जो मल त्याग करने के लिए जाना पड़ता है लूज मुसन वालिए कि आपका जो स्टूल हो काफी वाटरी हो जाता है लूज हो जाता है जिसको हम कहते हैं और उसके करण जो problem होते है उसको watery diarrhea कहा जाता है और bowel moment मलब कि आपकी जो intestine की जो moment है वो बढ़ जाती है और उसके करण आपको बार बार जो है वो toilet के लिए जाना पड़ता है फिर कई बार mucos भी आता है stool के अंदर stool के अंदर water content बढ़ जाता है और साथ साथ आप में पेट दर इसरें founder of pharma rocks thank you for being pharma rocks family जैसे आज हम सिखने वाले है डायरिया के बारे में ऐसे ही सिखे अलग अलग बीमारियों के बारे में उनके उपचार के बारे में medicine course के अंदर की जैसे हम आज सिखेंगे कि कौन सी दवाईया हम डायरिया में use करेंगे उनके dose जानेंगे side effects जानेंगे तो ऐसे ही medicine course में अलग अलग बीमारियों के बारे में सिखें दवाईयों के बारे में सिखें और वो भी affordable price में एक साल तक तो join करने के लिए हमें whatsapp करें 9016312020 पे या फिर हमारी app को download करें android application भी download कर सकते हैं या फिर iphone application भी आप download कर सकते हैं link description box में मिल जाएगी या फिर second channel को भी subscribe करके support करें जिसका नाम है hollywood to hindi explain link description box में मिल जाएगी तो अब जानी है diarrhea diarrhea मतलब कि ऐसे condition के जिसके अंदर आप जो है दिन में तीन या फिर तीन से अधिक बार जो हो stool pass करते हैं मनलब कि आपको toilet के लिए तीन या फिर तीन से अधिक बार जो हो जाना पड़ता है और stool की consistency हम देखे तो वो काफी watery हो जाता है तो यह होने पीछे का एक main reason यह होता है कि आपकी जो bowel moment है bowel मतले कि आपके intestine की जो moment है वो increase हो जाती है और जिसके करण आपको यह complications होता है फिर infection के करण जो stool होता है उसकी consistency भी काफी bigger जाती है कि normally जो stool होता है उसके अंदर oil and water का अ वो काफी increase होता है जिसके करण आप देखो तो हम कहते है कि उसको watery diarrhea कहा जाता है काफी water and electrolytes भी यह dust के साथ जो होता है तो जिससे मैंने अभी आपको समझा है जो problems डायरे के जिसको patches भी कहते है dust, lose motion, बार-बार toilet के लिए जाना, stomach pain होना, nose होने तो उसके पीछे reasons क्या है तो सारी reason है तो एक primary infection जो है वो responsible है इसके लिए कि अगर किसी को infection होता है तो यह infection के कारण जो हो lose motion जो हो आपको हो सकते है जैसे कि infection होने का reason है कोई food poisoning आपको हुआ है तो ऐसा contaminated food खाने से या फिर ऐसा पानी पिने में आया है कि आप कई बार देखो कि traveling करते हो traveling के दौरान food या फिर water की जो quality है वो change होती है या फिर कोई ऐसा contaminated आप water या फिर खाना खा लेते हैं जो दूसीत खाना या फिर दूसीत पानी से भी यह फ्याल सकते हैं फिर stomach flu जो हम कहते हैं कि कुछ ऐसे virus या फिर bacteria is responsible बनते हैं इसके लिए फिर कुछ दवायों के side effect के करण फिर IBS के अ irritable bowel syndrome के patient है तो भी आपको बार-बार diarrhea हो सकते हैं फिर किसी को milk का intolerance है, soy protein का intolerance है मतलब कि आप milk digest नहीं करते हैं अच्छ से तो भी अगर आप milk या फिर milk containing products लेते हैं तो भी आपको तुरंद diarrhea हो साएगा या फिर को ऐसी medications या फिर को ऐसी food की आपको allergy है या फिर celiac disease में जो है वो complications बनते हैं डायरिया तो ट्रावेलर्स डायरिया, antibiotics की side effect, anxiety में लिएक stress से चिंता है, food allergy, फिर appendicitis की condition, radiation, enteritis, intestinal leukemia, तो सभी के अंदर एक डायरिया जो है आपके लिए symptom बनता है, तो यह है बहुत सारे लग-लग reasons की जिससे आपको दस्त हो सकता है तो बच्चों में भी इसके काफी सारे reasons ही के कोई medications के करण, कोई बिमारी के करण, अगर starting में आप उनको solid food देना चलू करते हैं, starting में वो milk लेता है और फिर देरे कोई solid food खाना start करते हैं, तो भी उनको डायरिया जैसा होता है, या फिर कई बार traveling करो, area change हो तो भी हो सकता है जियारण भी हो सकता है, जियारडिया है, एंड, साइक्लोस पुरती है, अलग-अलग microorganism भी responsible बनती है, डायरिया के लिए, जैसे E. coli bacteria, Campyloverctor, Clostridium, Cigella, Vibrio cholera, Salmonella, तो जो ये सभी बेक्टेरिया खास कर, जो दूसीत पानी होता है, कौन्टेंट अमिनेटर जो water कहते है या फिर जो food होता है, उसके थो आपके सरीर में जाते है, और stomach के थो intestine तक पहुँच के वहाँ पे infection करते हैं, तो इसको treat करने के लिए जो 5 सबसे best दवाईया है, उसमें सबसे पहला best option है, वो है लोप्रामाइड, लोप्रामाइड के साथ combination में आप ofloxacin and ornidazole भी ले सकते हैं, या फिर यह तो compulsory लेना ही है, यहाँ पे मैं tick mark कर रहा हूँ, लोप्रामाइड compulsory लेनी है, बट ओफ्लाग्जसीन या फिर और निडाजॉल, ओफ्लाग्जसीन और निडाजॉल और सिप्रो मेट्रोल निडाजॉल में से कोई एक, तो यह रहेगा option में, यह खास समझे कि दो और तीन में से कोई एक combination के समझे, कि आप लोप्रामाइड के साथ combination बनाते है, ओफ्लाग्जसीन और निडाजॉल का, तो यह एक best combination बनेगा, दस्त को treat करने के लिए, डायरिया को treat करने के लिए, फिर इससे भी समझे के ठीक नहीं हो रहा, तो आप एक और medication उसमें है कि आपके stomach की lining या फिर intestine की linings damage हो रही है, या फिर ऐसा problem हो रहा है कि काफी लंबे समय तक डायरिया चल रहा है, तो उस वत एक और medication याड की जाती है, that is sulfasalazine, और यह सभी medications के साथ compulsory रहेगा, एक दूसरा option that is ORS, कि आपको ORS जो है, वो compulsory लिना है, यह सभी medications के साथ, त लोप्रामाइड जो है, वो anti-diarrheal drug कही जाती है, और यह आपके लिए first choice रहती है, डायरिया के दरान, यगर आपको डायरिया हुए, तो यह medication आपको compulsory first choice के तौर पे लेनी है, because यह क्या करता है, anti-motility drug है, मनलब कि आप समझो, कि डायरिया के अंदर जो problem है, वो है, बाउल movement जो है, वो increase होना, कि आपकी bowel movement, मनलब कि intestines की movement है, वो increase होती है, तो उसको decrease करना जरूरी है, तो उसके लिए यह low-pramate जो हो दी जाते हैं, जो motility है, वो कम होती है, कि जिसके करण water stool जो हो जाता है, lose motion slow हो जाते है, और आपको जो हो काफी relief मिलता है, low-pramate खाने के बाद, कि इसके dose की हम बात करें, तो 4 mg जो हो सरुवात में patient ले सकता है, और उसके बाद 2 mg और maximum 10 mg जितना आप दिन में ले सकते हैं, तो simply में आपको बता दू, कि यह जो 2 mg की जो tablet है वो दिन में, तीन बार जो हो patient ले सकता है, 1-1, 1 की तोर पे कि आप सुबह खाते हैं, दो फेर और रात को इस तरह से, 2 mg का dose दिन में तीन बार patient ले सकता है, और chronic diarrhea है तो 2 mg दिन में आप दो बार लीजिए, लोपरामेड कुछ side effects कर सकता है, जैसे कि dizziness है, drowsiness, tiredness हो लेकि ठाकान हो सकती है, constipation जिसा, तो वीडियो के बीच में बता दो कि हमने जो second channel चालो कि उसको जरूर स subscribe करें और हमें support करें, link description box में मिल जाएगी, तो हमारी second channel का नाम है Hollywood to Hindi Excellence को जरूर से subscribe करें और हमें support करें, तो second जो option है आपके पास वो है ओफ्लॉक्जासिन और्नीडाजॉल, तो लोपरामेड तो आप लेते ही है, बड़ साथ में यह medication भी आप खास लेके कर आपको diarrhea हुए ह कि जिसका नाम है ओफ्लॉक्जजन और्नीडाजॉल कि चेए एक antibiotic दवाई है कि जिसके अंदर दो दवाईियों का combination है, एक antibiotic है वो है ओफ्लॉक्जासिन है और दूसरा और्नीडाजॉल है कि ओफ्लॉक्ज रहता है 200MG जितना और्नीडाजॉल रहता है 500M districcal घरूस और शक तीन दिन का कोर्स रहता है कि 6 टेबलेट दी जाती है एक टेबलेट आप दिन में 2 बार खाते हैं तो ये हो गाए डे वन के लिए कोर्स ये वाला जो है वो डे टू और तीसरा जो है वो डे 3 के लिए तो maximum तीन दिन लेने से डाइरिया जो है वो आपके ठीक हो जाते हैं कि अगर reason है कोई bacterial infection food poisoning के करण contaminated water के करण आपको दस्त हुए है तो ये medication को side effects भी कर सकती है जैसे कि dizziness कर सकती है सीरदर जैसा stomach upset जैसे condition nausea vomiting है loss of hypotermal के बूख कम हो जाना कुछ cases में उसके overdose से diarrhea और ज़्यादा बिगड सकते है या फिर आपको constipation हो सकता है ये medication के करण और metallic test जैसे side effects develop करती है ये combination तीसरा option है आपके पास कि अगर metronidazole और ciprofloxacin का है अगर ofloxacin और nidazole आपके लिए काम नहीं कर रही है तो दूसरा option बनता है ciprofloxacin और metronidazole का तो उसमें क्या करते है कि कई बार metronidazole की जो वो patient को drip भी लगाई जाती है कि tablets खाने से diarrhea ठीक नहीं हो रही है काफी ज़्यादा nausea vomitting हो रही है तो उस वगद जो metronidazole करके जो उसका brand है उसका drip लगाया जाता है और या फिर flashil करके जो उसका combination है तो जो parasitic infections जो हम कहते है कि amoebic, dysentery और diarrhea की entamoeba histolytica के करण या फिर उसके similar दूसरे जो parasite से per-GV के करण diarrhea हो रहे है तो उस वक्त ये काफी best option रहता है आपके लिए और dose जो हो रहता है 200 mg दिन में 3 बार या फिर 400 से लेकर 500 mg दिन में 3 बार maximum dose के तौर पे but usually minimum dose से ही treatment शुरू की जाती है उसी तरह से ciprofloxacin का भी combination यूज के जाता है तो metronidazole और ciprofloxacin दोनों combination में जो हो दिय जी जाती है और ciprofloxacin का भी dose रहता है 500 mg दिन में 2 बार या फिर खासकर आप lower dose से treatment जो हो उसके करता है और खासकर इसका भी course जो हो एक या फिर तीन दिन तक रहता है और उसके बाद अगर जरूरत पढ़ने पर ही medicine ली जाती है वरना आप जो हो skip कर सकते हैं तो ये medication के भी similar side effect है ओ फ्लॉक्जसacin और निडाजल की तरह ही ये क्योंकि दोनों जो ओ फ्लॉक्जसacin और सिप्रो फ्लॉक्जसacin दोनों से में और मेटरनिडाजल की तरह ही औरनिडाजल की effect रहती है तो दोनों के side effects जो है वो similar रहते हैं कि जो अभी हमने discuss किये चौथा option है anti-roquinol की अगर आगे के दो medication के combination से भी आपके diarrhea या control में नहीं आ रहे तो एक और ये medication एड़ की जाती है कि जिसको anti-amibic drug कहा जाता है और ये बहुत सारे अलग अलग जो amibic infections होते हैं उसको treat करता है उसके अंदर जो medication ये वो है quiniodochlor करके है 250 mg जितना रहता है और जिसका dose रहता है कि enterokinol को बच्चों में यूज ना करें तो enterokinol के कुछ side effects जैसे कि liver function टेस्ट abnormal आ सकता है सीरदर दिया फिर abdominal pain कर सकती है stool का color green हो सकता है आपको nausea vomiting जैसा फिल होता है fever भी होता है उसके current ठन लगती है मला कि ये medication अगर आप लेते तो थोड़ी देर बाद ही आपको ठन लगेगी और बुखार आएगा hair loss जैसे complication और vertigo में लगती चक्कर भी आ सकते है तो अगर जरूरत है तो ही ये medication ली जाती है diarrhea के अंदर एक अच्छा और best option है कि जैसे diarrhea control में आते हैं अगर दुसरी medications work ना करें बट शुरुवात में समझे कि लोप्रामाइड ओफ्लॉक्स जैसिन और और निडाजोल से समझे कि आपके diarrhea control में आ जाते है तो ये चौथे नंबर वाले medication लेने की जरूरत नहीं है कि जिसका नाम है एंटेरोक्विनल पांचवा एक है वो है sulfasalesine तो अब जानिया sulfasalesine का रोल क्या है diarrhea के अंदर को कई बार क्या होता है कि diarrhea के कारण आपके जो बाउल होते हैं मैं आपके जो intestine होते हैं वहाँ पे inflammation यानि की surgeon आ जाती है तो वो surgeon को कम करने के लिए sulfasalesine जो वो यूस की जाती है कि जिससे stool की जो frequency जो बढ़ गई है वो कम होती है फिर कई बार blood भी आता है कि जिसको rectal bleeding हम कहते है abdominal pain होता है कि जो कुछ symptoms होते है Crohn's disease के दोरान तो ये medication भी कई बार prescribe की जाती कि अगर आपके diarrhea लंबे समय तक रहते है सूजन आ गई है intestine में blood भी आ रहा है तो उस वाग ये एक option भी add किया जाता है और इसके dose के हम बात करें तो 1.5 से लेकर 2 gram जितना dose जो है वो per day में patient receive कर सकता है और वो भी divided dose में मतलब कि आप मानलो कि ये 500 mg का tablet यूज़ कर रहा है तो वो tablet आप दिन में तीन बार या फिर दिन में patient उसको दो बार जो है वो ले सकता है कि जिससे उसका proper treatment हो सके ये medication को sad effects करती है जैसे कि stomach upset लागे पेट में आपको uncomfort result जैसा फिलोगा nausea emitting हो सकती है बूख कम होना सीर दर्द डिजीनेस में लागे नीन दाना थकान जैसा और ये एक side effect खास notice की जाती है कई बार कि skin या फिर urine का color orange या लो होना तो गर इन में से कोई भी side effect ज़्यदा severe होती है तो sulfasal as in को लेना जो है बंद कर देना चाहिए और आगे के जो हमने जो options कहें कि एक आप लोप्रामाइड जो है वो ले सकते हैं या फिर ओ फ्लॉक्स एंड और निडाजवल प्लस साथ में ओ आरेस तो इतना भी पेसेंट कंटीनू रखता है तो भी उसका डायरिया जो वो जाता है साथ तुसाथ जो हाइरेसन के लिए के कौनिकि हमने जाना कि वाटर ही डायरीय हो जाते है पानी काफी लऊस होता है जो दॉसके करण डायर्यया के करण ड्य हाइड पए बार होता है तो और ड्य हाइड मिनरल are water जो है आपको कह alltså लेrik Kendall यह होता है तो वो medications तो आप ले ही रही है बड़ साथ ही ओवारेस और diet के हम कात करें तो diet में आप जो है वो बनाना खाए और कुछ भी खाना है वो एवड करें बनाना खाए एपल सैडर विनेगार जो हो ले सकते हैं अगर आपको दस दोते हैं तो जैसे अभी हमने सीखा ऐसे ही सीखे डीटेल में medicine कोर्स के अंदर दवायों के बेसिक यूज के बारे में उनके dose, side effect, warning content indication एक साल तक affordable price में farmer rocks के अप उपर तो ये कोर्स जोइन करने के लिए हमें whatsapp करे 9016312020 पे साथ ही हमारी सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करे लें डिक्सक्रेशन बाक्स में मिल जाएगी good luck and all the best